हेलो एवरीवन वेलकम टू स्टड़ी आईक्यू साथियो आप यहां पर देख रहे हैं बिहार स्पेशल की एक ऐसी सिरीज जहां पर आपके पेपर में सबसे अधा कोशन देखने को मिलते हैं तो आज के सेशन में मैं आपके साथ यहां पर कवर करूँगा बिहार के कुछ एतिहासिक इस्थलों के बारे बे जहां से हो सकता है पेपर में डिरेक्टली कोशन आप से राइब हो जाएं और उसको अच्छे तरीके से समझने की कोशिश करेंगे कम समय में मैं उम्मीद करूँगा इस क्लास की अच्छे तरीके से पीडियाफ को एक्सिस कर लिचेगा और इस क्लास की पीडियाफ के लिए आप क्या कर सकते हैं आप मेरे यहां पर टेलिग्राम चैनल को जोईन कर सकते हैं यह मेरा टेलिग्राम चैनल है दोस्तो याद रखेगा और को आप अच्छे तरीके से जॉइन कर लें जहां पर आपको सारी important class की PDF बगरा देखने को मिलेंगे सबसे पहला अगर हम बात करते हैं स्थान की बिहार के तो एक स्थान आपको देखने को मिलेगा डैट इस अपसर समने नाम सुनाओगा दोस्तों अपसर कहां पढ़ता है कोई में आपको देखने को मिलेगी ठीक है और यहां से जो inscription प्राप्त हुए हैं जहां पे जो विलेग प्राप्त हुए हैं तो उससे जो गुप्त साशन है गुप्ता जो time period रहा और यहां पर एक और बात की जाती है जो मकौरी रूल एक है मकौरियों की जो घटना चकर है वो आ अंदिर का एक यहां पर अगर आप देखेंगे तो एक अफशेश टाइब का ठीक है यानि कि जो रमाइंड के जो कथा है वो आपको यहां पर दिवारों पर रमाइंड की कथा आपको अंकित देखने को मिलेंगे दर्श्य अंकित देखने को मिलेंगे तो यहां पर अगर हम बात करते हैं तो सबसे important सबसे पहला हमारा अपसर ठीक है अपसर से कोश्चर बनेगा यह कहाँ पर located है तो याद रखे नवादा में located है और किसलिए famous है तो याद रखे यहाँ से गुप्त शाशन के अभी लेको की बात हम यहाँ पर करने की description की बात करते हैं दूसरा कुंडगराम आपका कहाँ पर स्थित है तो कुंडगराम आप लोगों का दोस्तो वैशाली में आपको देखने को मिलेगा कहाँ पर वैशाली में और यह किस नाम से famous है तो याद रखें यह बसाड के नाम से famous है दूसरा important historical place बिहार में है आपका कुंडगराम तीसरे important place की बात करते हैं और चिरान आपको कहाँ पर देखने को मिलेगा दोस्तो यह आपको देखने को मिलेगा सारण में कहाँ पर दोस्तो सारण में आपको देखने को मिलेगा और यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर नियो लिथिक और आपके सबसे इंपॉर्टन जो नव प्रस्तर यूग और ताम प्रस्तर यूग है ठीक है उसके कई सारे अफशेश खुधाई में यहाँ पर प्राप्त हुए है तो इस्टोरिकल साइट्स आपसे पूछ ले कि भाई ये बताईए कि नियो लि बात करते हैं दोस्तों नदन गया गया बहुत एंसेंट सिटी है आपको पता होगा यहाँ पर सबसे इंपॉर्टन विश्ण उपद मंदिर आपको देखने को मिलेगा जो कभी दोस्तों बहुत इस्थिली या बुद्धिस साइट आपकी देखने को मिलती थी ठीक है अगर ह इसको यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो विश्णु मंदिर का क्या दिया गया रूप दिया गया बात समझ माई इसी के निकट दोस्तों अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर एक ब्रहमायनी पहडी ठीक है जहाँ पर पिंडदान करने की बात की जाती है यह भी काफी important है और religious importance यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी समझ मारी है और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो जो वैश्णव है वैश्णव की अगर हम बात करते हैं किसकी वैश्णिजम की बात अगर हम करें दूसरा शाक्त की बात करें या शैविजम की बात करें तो उसका भी पत मंदिर की यहाँ पर अगर हम बात करें तो मिजर स्थान आपको देखने को मिलेगा नेस्ट आप लोगों का दिदार गंज दिदार गंज आपका पटना में है दोस्तो यह आप लोगों की एक तरीके से famous है किस चीज के लिए discovery of Morian period statue है ना यहाँ पर एक याद रखेगा एक यक्षणी किसकी यक्षणी की प्रतिमा आपको देखने को मिलेगी famous water discovery of Morian period statue of basically यक्षणी याद रखेंगे यक्षणी की प्रतिमा कहां से प्राप्त हुई है तो दिदार गंज यह कहां पर है पटना संग्राले में आपको फिलाल अभी यह देखने को मिलेगा पटना मे से कई सारे question आपके paper में बने हैं बराबर गुफाें बराबर गुफाएं सबसे पहले याद रखें गया से 30 km दूर आपको देखने को मिलेंगी बराबर गुफाएं कौन से काल की हैं तो यह मौर्यकारील गुफाएं आपको देखने को मिलेंगी ठीक है और यहाँ पर अगर आप देखेंगे सबसे important तो ये inscriptions यहाँ पर जो देखने को मिलते हैं वो किसके देखने को मिलते हैं समराट अशोग के तीन और यहाँपर अगर हम देखेंगे समराट अशोग के तीन इंक्लूडिंग यहाँ पर दिरा ध्यान से समझे क्या-क्या बोला जा रहा है यहाँ पर मौलरे कालीन सबसे पहले ही आपकी केप्स होगी मौलरे कालीन ठीक है दूसरा समराट अशोक के तीन और उस केपोते दिश्डत के तीन श्रालेक सुरक्षे तवस्था में आपको देखने को मिलेंगे ठीक है बात समझ मैं नहीं समझ मैं किलियर है अब यहाँ पर एक और important बात जो बराबर की गुफाएं है उसमें अगर आप देखेंगे तो करण चौपर सुदामा, लोमस रिशी और विश्व जोपडी प्रमुक इस्थान आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे तो बराबर गुफाएं जो historical place है कहाँ पर situated आप लोगों का तो 30 किलोमेटर आपका गया में आपको देखने को मिलेगा, next आपको यहाँ पर एक important place है जै मंगलागन, जै मंगलागन दोस्तो आपका बेगूस राय में इस्थित है और यहाँ पर बुद्धिस साइट आपको देखने को मिलेगी, बहुत काली नफशेश आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे next आप लोगों की सब्त पढ़नी गुफा सब्त पढ़नी गुफा दोस्तो आप लोगों की याद रखेंगे, यह साइट आपकी राजगीर में स्थित है याद रखें, और यहाँ पर मगत समराड अग्याश शत्रू के शाशनकाल की अगर हम बात करें, तो 483 शापूरूफ की अगर हम बात करते हैं तो बहुत रहम की जो फस्ट बुद्धिस काउंसिल है, वो आपको यहाँ पर इस परवित्र स्थान पर या इस historical स्थान पर आपको देखने को मिलती है, very important next है दोस्तों, मनियारमट, मनियारमट कहां पर है राजगीर में, और याद रखें यह आप लोगों का गुपता एरा की monastery आपको देखने को मिलेगी, गुपत कालीन मठ है दोस्तों, और यहाँ पर सर्प पूजा से सम्मन्दित है, next स्थान है दोस्तों आपका केसरिया, यह आपकी बुद्धिस साइट है दोस्तों, और यहाँ पर विश्व का सबसे उचा स्थूप बहुत ही कै, यहाँ केसरिया का जो बहुत स्थूप है, वो विश्व का सबसे उचा स्थूप आपको देखने को मिलेगा और यह जो बहुत बुद्धिस्ट एक तरीके से हैं, उनके लिए एक तीरतिस्थल आप यहाँ पर बोल सकते हैं बहुत important तीरतिस्थल आपको देखने को मिलता है, next आप लोगों का दोस्तो वेकटपूर, वेकटपूर आपका कहां पर है पटना में आपको देखने को मिलेगा तो basically यह पड़ेगा आप लोगों का पटना से बक्तियार जाने वाला जो आप लोगों का यहाँ पर पत है, ठीक है, उससे एक किलोमेटर दूर इस्थित है, यहाँ प्राशीन मंदिर है, जिसे अकबर काली जो बिहार था, ठीक है, उसकार उस्विदार मान सिंग ने, जो उन्हों धार करक्शिव मंदिर का रूप दिया था, तो यह आपका वेकटपूर, एक है आप लोगों का वन गाउं, वन गाउं दोस्तों आप लोगों का कहां पे है, तो सहर सा से 8 किलोमेटर दूर आपको देखने को मिलेगा, यह भी आप लोगों की आर्केलोजिकल साइट है, और यहाँ पर अगर आप देखेंगे, तो पाल जो पीरियड रहा है, वो डिसकवर यहाँ से होताव, आप लोगों को देखने को मिला, वही पर दोस्तों अगला है हमारा यहाँ पर, बात करते हैं मंडार हिल्स की, जो भागलकूर से आप लोगों की 50 किलोमेटर दूर दक्षिण में इस्थित है, ठीक है, तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो लगभग बोला जाता है 700 फुट जो आपकी उची और लगभग 5 किलोमेटर तक फैला, यह है पाड़ी, यहाँ पर दो प्राचीर, मंदेर और कई गुफाएं आपको देखने को मिलेंगी नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं तो कुक्रिहार की बात करेंगे, कुक्रिहार दोस्तो यह आपका वजीरिकर्ज स्टेशन से वतलब तीन मिल की दूरी पर आपको देखने को मिल रहा है और गया में आपका सिच्चुटेट है, ठीक है, यह भी इस्टॉरिकल साइट आपको देखने को मिलेगी, वहीं पर दोस्तो नेक्स्ट है हमारी रामपूर्वा, जो हमारी नेपाल बॉर्डर पर है, और यहां से अशोकिस्तम के अफशेश जो उत्खन है, उससे अफशेश उत्खन से प्राप जोस्तो जो हैं, तो यहां पर कहा जा सकता है कि यहां पर भी उद्धि सेंटर रहा, नेक्स्ट है, यहां पर गुरुपद गिरी परवत, ठीक है, यह आप लोगों का जिले में बिहार और जहरकंड की सीमा पर इस्थित आपको देखने को मिलेगा गया जिले में, ठीक है, और यह आप लोगों की प्राचीन बहुत स्थरी आपको देखने को मिलती है, वहाँ पर यहां दोस्तो गुरुपपा पाड़ी, गुरुपपा पाड़ी के अगर हम बात करेंगे तो इसका नाम गुरुपाद गिरी था, और यह गौतम बुथ के शिश्य कश्यप ने समाधी, यहां पर ग्रहन की थी, तो उसके लिए फेमस है, वेरी इंपॉर्टेंट, नेक्स्ट हमारा यहां पर दोस्तो भगवान गंज, यह आप लोगों का पटना की दानापुरुनुमंडल का एक गाउं है, याद रखें, तो यह कुछ जो मैं चीज़ें आपको पढ़ा रहा हूँ, इसकी जो मैं पीडियाप आपको दूँगा, इसका तात पर यह क्या है दोस्तो, इसका तात पर यह सिंप्ल यह है कि आपको जितनी मेजर साइट्स हैं, वो पढ़नी ही पढ़नी है, एक बार गोथरू कर ले ना कौन-कौन सी इम्पॉर्टन साइट्स हैं, ठीक है फिर भी मैं कुछ आप लोगों के लिए हाँ पर इम्पॉर्टन साइज, आपको जो बता रहा हूं, उसको एक बार गोथरू कर लिए, तो पढ़नी पढ़नी तिनी मैंने आपको बताई हैं, कुछ मैं आपको और बता दे रहा हूं, जैसे दोस्तो आप लोगों का शेखपुरा इम्पॉर्टन साइट है, है या नहीं है शेखपुरा इम्पॉर्टन साइट, अरे बता रही जैगा दोस्तो जल्दी से, क्या शेखपुरा आप लोगों की इम्पॉर्टन साइट है या नहीं, बिल्कुल है, दोस्तो याद रिखेगा ठीक है, बिल्कुल है और यहाँ पर एक स्तूप बनवाया गया, याद रखके निसे हें सांगने भी क्या था देखा था, इसके लावा यहाँ पर हम बैदनात की बात करेंगे एक आपकी देवपनाख है, ठीक है यह मोस्त इम्पॉर्टन नहीं है, जो मैं रामपुर्वा, इंपॉर्टन है परोर, परोर आप लोगों की दोस्तों, दोनुहीं, वैसे अगर हम देखें, दोनुहीं इंपॉर्टन साइट हैं आप लोगों की याद रखें, इसके लावा बात करते हैं, एक है दुरुगास्थान एक है आपकी सगर्डिहा एक है आपकी अफसार, एक है दरिया पूर पारवती, तो मैं उम्मीद करता हूँ कुछ बाद समझ मारी है, ये मिजर साइट्स हैं अब हैं बहुत सारी, तो इसका तरीका क्या है, आप लोग बस इसको एक बार पढ़ेंगे, ये नहीं क्या रटना है बैट के, कि रटने बैट अगे सारी साइट्स को ना, रटने बैट जाओगे दोस्तों सब कुछ भूल जाओगे, आपका सिंपल काम है बस उसको देख लेना है, कि साइट्स कहां पीडियाफ इस क्लास की, मिल जाएगी कहां पर, आपको मेरे टेलिग्राम चैनल पर, और टेलिग्राम चैनल का लिंक आपको मैं दे रहा हूँ, ये है टेलिग्राम चैनल का लिंक आप लोगों के पास सिंपल, दुबारा से बोल रहा हूँ है आप सभी लोगों से क्या नहीं करना रट्टा नहीं है, सिर्फ एक बार इसको A4 sheet पे go through करना है, लिख लेना है और जो आपको लगे ठीक है कि भाई ये sites हैं ये मालो जैट सब हसरा पाड़ी है तो हसरा पाड़ी कहां पर है और किसलिए important है, तो ये थोड़ा सा पढ़ लेना और खासकर जैनिजम और बुद्धिजम से सम्मंदी जो sites हैं जो पाड़ीयां है, वो आपको यहां पर अच्छे तरीके से पढ़नी पढ़ेंगी, ठीक है तो मैं उम्मीद करूँगा, जितना मैंने भी आपको बताया है, उसको अच्छे तरीके से गोत्रू कलने, और PDF के माध्यम से access कर लीचेगा, पढ़ना कैसे है, वो मैंने आपको बता दिया, एक four sheet लेंगे, और important, important जीज़ों को note down करते चलेंगे, ठीक है, चलिए तो इसी उम्मीद के साथ आप से अलविदा लेंगे, और उससे पहले आपको जाते जाते हैं, important बात बता दूँ, जो भी बच्चे हमारे courses से जुड़ना चाहते हैं, जो भी बच्चे चाहते हैं हमारे courses से जुड़ना, दोस्तों आप हमारे state PCS live यहाँ पर आप देख रहे हो, इस पर आपको BPSC के course देखने को मिलेंगे, तो यहाँ से आप अपना courses enroll कर सकते हैं, और सबसे important आप हमारे steady IQ के application को भी download कर सकते हैं, ठीक है steady IQ के application को download करके, आप maximum discount भी हाँ पर क्या है, दोस्तों प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है, तो historical sites, जो आपको बताई गई हैं, उसको एक बार फिर भी, ठीक है, क्या करेंगे, फोर सीट पे लेके, जो सारी PDF से go through, कर लेंगे, कुछ major sites मैंने आपको बताई हैं, starting में उसको एक बार देख लीचेगा, ठीक है, वो दिक्कत तो नहीं, और मैं उम्मीद करूँगा कि जो पुरानी classes आपके साथ भी हारी special की हुई है, उसको भी अच्छे तरीके साथ फोकस करते चले, ठीक है, चले, धन्यवात हैं, कि सो मज़ गाइस,